गाजा में चल रही जंग के बीश लेबनान के हिजबुला ने उतरी बॉर्डर पर कोहरा मचाया हुआ है जहां देखो तहां हिजबुला के रॉकेट, मिसाइल और डूर बरस रहे हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा हिटाख वाने जाने वानी इस्रै설ी फोर्स हिजबुला के इन हमलों का कुष़् वह नहीं बाय पाई है अलबता हिजबुला इस्रैल पर और ज्यादा हावी हो चुका है आंकिति से हिजबुल्ला ने इस्राइल पर एक ऐसा दबाव बना दिया है जिसमें हिजबुल्ला से पूर्ण युद्ध करने का परिणाम क्या होगा ये भी IDF के दिमाग में है और इन सत्य बीच इजबुल्ला ने खिर्बेट सेलंप ग्रेंज का एक जठ्था फायर किया है जिस इजबुल्ला का कहना है कि उसने श्रागा बैरेक्स में भी एक ऐसा ही हमला किया है जिसमें इसराइली सेना की गोलानी ब्रिगेड्स मौजूद थी और यहां पर इगोज स् और इसके बाद हिजबुल्ला की लडाकों ने थीन सो भी बैरम टेरिगेड्स के हच्वार्टर पर भी पत्यूशा रॉकेट्स का एक जठ्था फायर कर दिया जिसमें आइडियास को भारी निक्सांग हुआ है आपको बता दे कि हिजबुल्ला का कहना है कि उसने जल अलाम मिलिक्टरी साइट पर भी दो फॉर्स परसन वियू ड्रोन्स दागे हैं जिसमें भारी विस्फूटक लडा हुआ था और इसके बाइडियास के जेट से अबनान में घुसे तो हिजबुल्ला ने उन पर जमीन से हवा में वार करेवानी निक्सांगे दागती जिससे इस्राइली जेट्स को पीछे हटना पड़ा वाई इस्बुल्ला के डोन हमले को लेकर इसराइली सेना का कहना है कि ईजबुल्ला धूरा दागे गए डोन नहरिया शहर के एक बिल्डिंग पर जा कर गिरे हैं जिसमें दो लोग घाएल हुए है हालंकि हेजबुल्ला ने अपने बयान में कहा है कि उसने श्ट्रागा कैम्प में IDF के सेने बेस को टार्गेट किया है जब कि IDF कुछ और ही कहरे ही है इस हमले का वीडियो भी सामने आया है जिसमें हमले वाली एक सफेद इमारत दिखे ही है इस हमले को देखर वैसल इस्राइल की वार कैबिनेट की पूर्वसदा से बेनी गांट्स का कहना है कि अब हेजबुल्ला और लेबनान बॉर्डर की तरफ ध्यान देने की जरूरत है हम इस मामले में काफी पीछे है बेनी गैंट्स ने अपने बयान में कहा कि हमें ये सुनिश्चित करने की जरूरत है कि नागरिक अपने घरों को वापस लोटे हम ये लक्षय हासिल कर सकते हैं यहां तक यदि लेबनान के उपर हमले की जरूरत भी पड़ी तो दुर्भागे वर्ष मुझे इसका दूसरा रास्ता नजर नहीं आता हमास की कहानी अब पुरानी खबर हो चुकी है इरान और उसके प्रॉक्सी संगठनों की कहानी इलाके में चारों तरफ है और जो वो हासिल करने की कोशिश कर रही है वो एक असल मुद्दा है आपको बता दे के हिजबुला के हमलों की वजह से लेवनान से 60 उतरी इसराइल का इलाका वी राहन हो चुका है यहां रहने वाले लाकों सेंटलर्स अपने घरों से बेघर हो चुके है जबकि 64,000 लोग अभी भी हिजबुला के हमले के साहे में यहां रह रहे हैं और नहारिया के सिलाके में हिजबुला ने जो ड्रोन फायर किया था वो दो अपार्टमेंट पर जाकर गिरे हलांकि समले में कोई भायल नहीं था लेकिन अब यहां रह रहे हैं लोगों का पीम नेतन्याहूं के उपर बड़ा आरोप है उनका कहना है कि सरकार ने युद्ध जारी रखने के लिए उन्हें लावारिस चुड़ दिया है यह लोग नेतन्याहूं से जल से जल बंदकों की रहाई के लिए समझोता करने की मांग कर रहे हैं इसमें अभी तक 26 इसराइली नागरिकों की जान चली गई जबकि आईडियाफ के 20 जवान और रिजर्विस्ट भी इस्थी भी उचड़ गए है और अब सीरिया के तरफ से भी प्रतिरोधी समू इन नागरिकाबादी पर हमले कर रहे हैं प्रतिर प्रतिरोधी सम्ट्स्ट्ट्टर चेल में रहे हैं